आज के gaming news के एपिसोड में आपको Cyberpunk 2, Fortnite Mobile, PUBG 2, Tekken 8, Palworld, GTA Trilogy, Gameloft का नया गेम एंड और भी बहुत सारी gaming news जानने को मिलेगी। सो वीडियो को अंत तक जरूर देखना वरना आप बहुत कुछ मिस कर जाओगे। पीसी वाला अवतार गेम तो इतना एक्साइटिंग नहीं निकला और हम सब मोबाइल के अवतार रेकनिंग का वेट कर रहे थे, बट अब वो भी नहीं आ रहा है। आर्कोसर गेम्स ने अवतार रेकनिंग का लॉन्च प्लान कैंसिल कर दिया है क्योंकि उन्होंने अपने प्लान्स और प्रोडक्ट्स में स्ट्रेटेजिक एडजस्टमेंट्स करे हैं। ये गेम एक एमएमओ आरपीजी मोबाइल गेम होने वाला था जो कि पेंडोरा के मिस्टीरियस मून पर प्लेयर्स को ले जाता, लेकिन अब इसका फ्यूचर अनसर्टेन है और किसी और डेवलपर या पब्लिशर की इंटरेस्ट पर डिपेंड करता है कि ये प्रोजेक्ट रिवाइव होगा भी या फिर नहीं। बाकी आप बीजीएमआई एंड फ्री फायर तो खूब खेलते होंगे, बट क्या आपको कभी उससे खेल के पैसे मिले हैं? एक नया मल्टीप्लेयर गेम आया है जिसमें आप शूटिंग गेम प्ले के मजे लेते हुए पैसे भी अर्न कर सकते हो। इसका नाम है Alpha Returns, जिसे सीजीएम लैब्स ने बनाया है। सिंपली गूगल प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से डाउनलोड करना है, गूगल अकाउंट से साइन इन करना है एंड डायरेक्ट खेलना शुरू करना है। मतलब दूसरे एनएफटी गेम्स की तरह कोई झंझट नहीं है। तीन मोड्स हैं, एक है डेथ मैच जिसमें जो भी पहले फोर्टी किल्स कर लेगा वो विनर होगा। इसका मैप बेस्ड है एक अर्बन सिटी में। Then next है टीम डेथ मैच, जहां आप चार लोग ही स्क्वाड का पार्ट होते हो एंड आपको अपोजिट टीम को मारना है। इसका मैप बेस्ड है एक मिलिट्री बेस में। फिर एक डुओ मोड भी है जहां आप अपने पार्टनर के साथ मल्टीप्लेयर खेल सकते हो। बस सिंपली मैचेस खेल के एंड उसमें अच्छा परफॉर्म करके आपको टोकन्स मिलते हैं। उन टोकन से आप रेयर गन स्किन्स खरीद सकते हो एंड क्लोथिंग आइटम्स भी। इन्हें एनएफटीज भी कहा जाता है। इन एनएफटीज या फिर टोकन्स को आप रियल मनी के लिए सेल भी कर सकते हो ताकि आप गेम खेल के पैसे भी कमा सको। सो आप ज्यादा से ज्यादा गेम खेलोगे, एनएफटीज एंड टोकन्स कमाओगे और उन्हें मार्केट प्लेस से सेल करोगे तो पैसे अर्न करोगे। सो इसलिए अभी खेलना शुरू करो Alpha Returns. Google Play Store and iOS app store का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी आप इनका टेलीग्राम ग्रुप और डिस्कॉर्ड भी ज्वाइन कर सकते हो फॉर रेगुलर अपडेट्स। बात करते हैं कुछ गेम्स की जिन्हें आप क्लेम कर सकते हो। तो एपिक गेम स्टोर पे इस हफ्ते का फ्री गेम है इन्फिनाइट फैक्ट्री, जो एक सैंडबॉक्स पजल गेम है। बाकी नेक्स्ट वीक का फ्री गेम है डोर्स पैराडॉक्स, जो एक एस्केप बेस्ड पजल गेम है। एपिक गेम्स ने अनाउंस किया कि फोर्टनाइट का आईओएस वर्जन यूरोप के कंट्रीज के लिए वापस आ रहा है। एप्पल ने अपने ऐप स्टोर पॉलिसीज अपडेट किए हैं ताकि ईयू रेगुलेटर्स को मनाया जा सके। अब आईफोन यूजर्स यूरोपियन यूनियन में थर्ड पार्टी ऐप स्टोर से ऐप्स डाउनलोड कर सकते हैं। एपिक गेम्स के सीईओ टिम स्वीनी ने भी कहा कि वो भी एपिक गेम स्टोर को एंड्रॉइड और आईओएस पर लॉन्च करना चाहते हैं और फोर्टनाइट जैसे एक्सक्लूसिव गेम्स के साथ इसे number one multi platform software app बनाना चाहते हैं। फोर्टनाइट को app store and Google Play Store से दो हज़ार बीस में हटाया गया था जब एपिक ने गेम में डायरेक्ट पेमेंट सिस्टम इंट्रोड्यूस किया, क्योंकि तब एप्पल और एपिक के बीच में एक बहुत लंबी कोर्ट बैटल चली जिसमें दोनों पार्टीज को ही काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। खैर अब गेम आईओएस पर वापस आएगा, लेकिन सिर्फ ईयू के लिए। गूगल प्ले स्टोर पर अभी कोई अपडेट नहीं है। काश ये जल्दी इंडिया में भी आ जाए। इंडियंस बीजीएमआई या फिर फ्री फायर के अलावा भी कुछ दूसरे गेम्स खेल लेंगे। यार साइबरपंक फिक्स हो गया है, उसकी एक्सपेंशन फैंटम लिबर्टी बहुत बड़ी सक्सेस बन गई है। बट एक चीज है जो अभी तक नहीं आई और वो है मल्टीप्लेयर। लॉन्च से पहले सीडी प्रोजेक्ट रेड ने प्रॉमिस किया था कि एक मल्टीप्लेयर वर्जन भी आएगा, जिसके लिए फ्रैंकली स्पीकिंग सब एक्साइटेड थे। बट फिर गेम की लॉन्च बर्बाद हो गई, उसको फिक्स करने में दो साल लग गए, रेपुटेशन वापस कमानी पड़ी एंड इसलिए मल्टीप्लेयर कैंसिल हो गया। बट अब सीडी प्रोजेक्ट रेड के जॉइंट सीईओ एडम बडाउस्की ने कहा है कि वो साइबरपंक 2077 के सीक्वल में मल्टीप्लेयर को ऐड करने का सोच रहे हैं। उसके अलावा बडाउस्की ने यह भी कहा है कि साइबरपंक की लॉन्च के साथ वो सीख गए हैं कि उन्होंने क्या गलतियां करी और इस बार वो बेटर प्रोडक्शन प्रोसेस पर फोकस करेंगे।
मैंने आपको लास्ट ईयर या फिर शायद उससे भी पहले एक बार कभी बताया होगा कि PUBG 2 डेवलपमेंट में है। ये लीक्स तब आए थे जब न्यू स्टेट मोबाइल लॉन्च होने वाला था, बट उसके बाद इस पे कोई डेवलपमेंट नहीं आई। अब टेक क्रंच ने अपने एक आर्टिकल में इसे मेंशन किया है कि पबजी का नया सीक्वल PUBG 2 बन रहा है। पबजी का करंट वर्जन Unreal Engine 4 में बना था, लेकिन अब PUBG 2 Unreal Engine 5 में बनने वाला है। सो ग्राफिक्स में तो जंप मिलने वाला ही है, बट देखना ये होगा कि गेम प्ले सेम रहता है या फिर चेंज होता है। क्या ये वॉरजोन 2.2 की तरह अपग्रेड होगा या फिर कंप्लीटली न्यू गेम। मैं तो होप करूंगा नया गेम हो, बट मुझे लग रहा है कि अपग्रेड ही होगा। खैर आप बताओ क्या चाहते हो PUBG 2 से। बाकी क्राफ्टॉन ने इस पे कोई अभी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दी है, सो we don't know कि ये कब तक आएगा। Then Candy Crush का एक नया गेम Candy Crush ब्लास्ट को सॉफ्ट लॉन्च किया गया है। ये किंग का नया गेम है जिसमें आप फास्ट पेस पजल से गुजरते हो, बूस्टर्स अनलॉक करते हो एंड सेटिस्फाइंग एनिमेशंस को एंजॉय करते हो। बाकी आप ये गेम ऑफलाइन भी खेल सकते हो। अभी तो खैर इसका बीटा फिलीपींस में चल रहा है, बट देखते कि इंडिया में कब आता है और कब हमारे पेरेंट्स ये गेम खेलना शुरू कर देते हैं। वेल, एक और गेम कैंसिलेशन की बात करें तो वो है बैटमैन का। वार्नर ब्रदर्स गेम्स मॉन्ट्रियल के डेमन when Batman game को लीक्स की वजह से कैंसिल कर दिया गया था। ये सब उनके वॉइस एक्टर जॉश कीटन ने बताया। इस गेम में वो डेमन when को प्ले करने वाले थे, लेकिन लीक्स के बाद प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया। लीक्स ने सारी प्लॉटलाइन और कंसेप्ट आर्ट को रिवील कर दिया था, जो कि गेम का सरप्राइज एलिमेंट था। सो कितना ज्यादा डिसअपॉइंटिंग है कि लीक्स ने प्रोजेक्ट को खत्म कर दिया। लेकिन जेसन श्रायर ने एक अलग रिपोर्ट में कहा है कि गेम ना लीक्स की वजह से कैंसिल नहीं हुआ था, स्टिल वॉइस एक्टर अपनी बात पे अड़े हुए हैं। सो अभी और डेवलपमेंट आएंगे तो पता लगेगा कि एक्चुअली हुआ गया था एंड क्यों हमें आज तक एक नया बैटमैन गेम नहीं मिला है। GTA Trilogy का आना Netflix के लिए अच्छी खबर साबित हुई है। उन्होंने अपने फिस्कल 2023 के पूरे साल की अर्निंग्स रिपोर्ट शेयर की, जिसमें उन्होंने बताया कि उनके प्लेटफॉर्म में गेमिंग एंगेजमेंट पिछले साल से 3 गुना बढ़ गई है। इसमें GTA Trilogy के रिलीज का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, जो कि पिछले साल के एंड में रिलीज हुआ था। Netflix GTA Trilogy को अपने अब तक का सबसे बड़ा सक्सेसफुल लॉन्च की तरह देखता है इंस्टॉल्स और एंगेजमेंट के मामले में, जहां कुछ कंज्यूमर तो सिर्फ इन गेम्स को खेलने के लिए ही Netflix की सब्सक्रिप्शन खरीद रहे हैं। आप मेरे को बताना कमेंट्स में कि क्या आपने भी सिर्फ GTA Trilogy खेलने के लिए ही Netflix खरीदा या फिर कुछ जुगाड़ किया। गेम लॉफ्ट ने एक नया टाइटल अनाउंस किया है जिसका नाम है ऑर्डर एंड केओस गार्डियंस। ये game Order and Chaos IP का पार्ट है और गेम लॉफ्ट और नेटीज गेम्स के कोलैबोरेशन में लॉन्च किया जाएगा। एंड्रॉइड यूजर्स के लिए इसका क्लोज बीटा टेस्ट अभी चल रहा है कुछ रीजन्स में। गेम को डाउनलोड करने के लिए आपको वीपीएन की जरूरत होगी अगर आप इसे इंडिया में खेलना चाहते हो। इसका आईओएस या फिर ग्लोबल लॉन्च के बारे में अभी कोई और डिटेल्स पता नहीं लगी है। मैंने आपको द डे बिफोर के स्कैम के बारे में तो बताया था एक वीडियो में, एंड वो गेम बंद हो चुका है। ऐसे में उसके एक डेवलपर ने एक अजीब सी स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि गेम ना हेट कैंपेन का शिकार बन गया था। वो कहते हैं कि उन्होंने जो जो ट्रेलर्स में दिखाया वही गेम लॉन्च किया, लेकिन कुछ माइनर फीचर जैसे कि पार्कोर वगैरह इंक्लूड नहीं करे। उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें पिटिशंस मिले थे इसके डेवलपमेंट को कंटिन्यू करने के लिए और ब्लैक मार्केट में गेम का प्राइस टू हंड्रेड डॉलर तक भी पहुंच गया था। सो मेरे अकॉर्डिंग तो वो बिल्कुल गलत है यार। गेम जिस स्टेट में लॉन्च हुआ था ना, वो ट्रेलर से दूर दूर तक मेल नहीं खाता था। कुछ एस्पायरिंग गेम डेवलपर्स ने मेरी वीडियो के नीचे कमेंट करे थे कि भाई तुम्हें कुछ नहीं पता गेम बनाने के बारे में कितनी मेहनत लगती है। देखो मैं मानता हूँ गेम बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है, लेकिन फिर आप इतने बड़े प्रॉमिस भी मत करो ना। दुनिया भर के प्रॉमिस कर दिए, फ्री में वॉलंटियर से काम करवा रहे हैं, दूसरे गेम ट्रेलर्स कॉपी कर रहे हैं एंड फिर कह रहे हैं कि स्कैम नहीं है। चलो वो तो अच्छा है कि अब स्टीम प्लेयर्स को ऑटोमेटिक रिफंड्स मिल गए हैं। न्यू स्टेट मोबाइल के जनवरी अपडेट में कुछ नए चेंजेस हुए हैं। अब ट्रॉय मैप पर आप ट्वाइलाइट वेदर एक्सपीरियंस कर पाओगे। एक नया वेपन भी आया है, जो कि डीएमआर है जिसका हेडशॉट डैमेज ज्यादा है। गन प्ले में भी कुछ चेंजेस किए गए हैं, जैसे कि एआर, एसएमजी और एलएमजी वेपन्स के बुलेट्स का स्प्रेड इंक्रीज हो गया है। सर्वाइवर पास वॉल्यूम 27 में लीड कैरेक्टर जैक ओवरकिल है। प्रीमियम पास के साथ जैक ओवरकिल और कार्टून स्टेट कॉस्ट्यूम सेट्स मिलेंगे। लेगेसी पास में चौको वनीला सेट भी अवेलेबल है। Death Stranding डायरेक्टर्स कट अब आईफोन 15 प्रो पे थर्टीएथ जनवरी को आएगा और अगर आप प्री ऑर्डर करते हैं तो दो हजार रुपए में मिल जाएगा, मतलब काफी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है। ये गेम यूनिवर्सल परचेज होगा, मतलब एक डिवाइस पर खरीद लिया तो दूसरे डिवाइसेस पर भी खेल पाओगे। बाकी हिडियो कोजिमा ने अनाउंस किया है कि वो एप्पल के साथ फ्यूचर गेम्स के लिए भी वर्क कर रहे हैं। सो देखना होगा कि Death Stranding जैसा हैवी गेम कैसा परफॉर्म करता है on iPhone 15 Pro and iPad. Tekken 8 release हो चुकी है और लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। हो भी क्यों ना, नौ साल बाद एक मेन लाइन गेम आई है टेकन सीरीज में एंड इसके रिव्यूज भी अच्छे आ रहे हैं। बाकी प्लेयर्स की डिमांड है कि यार फाइनल फैंटेसी 7 की कैरेक्टर टीफा को भी गेम में लाया जाए। कत्सुहिरो हराडा ने भी इस पर ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि वो समझते हैं कि यार टीफा अट्रैक्टिव है, बट अभी के लिए कुछ डिसाइडेड नहीं है कि थर्ड पार्टी कैरेक्टर्स आएंगे या फिर नहीं। तो फैंस को इंतजार ही करना पड़ेगा कि क्या टीफा गेम में देखने को मिलती है या फिर नहीं। पैल वर्ल्ड एक नया गेम है जो कि हिस्ट्री बना रहा है। आप पूछोगे इसमें क्या करना होता है। टेक्निकली तो ये एक multiplayer survival crafting adventure game है जिसे पॉकेट पेयर ने डेवलप किया है, बट मैं ना दो वर्ड्स में समझाता हूँ कि ये गेम क्या है, पोकेमॉन एंड गन्स। बाकी आप समझ जाओ। सो इस गेम को लोग भर भर के खरीद रहे हैं। यूएस में तो पैल वर्ल्ड ने एक्सबॉक्स पर फोर्टनाइट को पार कर दिया था। बाकी अर्ली एक्सेस के रिलीज होने के छह दिन बाद ही 8 मिलियन कॉपीज बेच दी है। स्टीम पर इसने काउंटर स्ट्राइक को पीछे छोड़कर 2 मिलियन कॉन्करेंट प्लेयर्स का रिकॉर्ड किया है, बट ये कंट्रोवर्सी में भी आ गया है। पोकेमॉन कंपनी ने इस पर इन्वेस्टिगेशन लॉन्च कर दिया है because इसके कैरेक्टर्स बहुत सिमिलर है। पैल वर्ल्ड के डेवलपर पॉकेट पेयर ने कहा है कि उनका गेम पोकेमॉन से ज्यादा तो आर्क सर्वाइवल इवॉल्व और वेलहाइम से इंस्पायर्ड है। पोकेमॉन कंपनी ने अभी तक पैल वर्ल्ड के मॉडर्स के ऊपर एक्शन लेना शुरू कर दिया है, जिन्होंने पैल वर्ल्ड के कैरेक्टर्स को पोकेमॉन से रिप्लेस करना शुरू कर दिया था। बाकी ये गेम मोबाइल डिवाइसेस पर भी रिलीज हो सकता है क्योंकि पॉकेट पेयर ने मोबाइल गेम इंजीनियर्स के लिए पोजीशंस ओपन करी है। मोबाइल गेमिंग इंडस्ट्री में बड़ा पोटेंशियल होने की वजह से डेवलपर्स इस गेम को मोबाइल में भी लॉन्च करने का प्लान कर रहे हैं, बट हाँ अभी तक इस पर कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आई है। चलते हैं लेजीज पिक की तरफ एंड जो एक थोड़ा अंडररेटेड गेम है इंडिया में वो है Mafia 2 and I simply love this game. मैंने इसे आईजी के गेम प्ले से डिस्कवर किया था एंड शायद इसे तीन बार कंप्लीट किया होगा। एक बार तो आईजी के गेम प्ले देख के एंड दो बार खुद खेल के। इसकी story simply one of the best, specially जो और वीटो की दोस्ती। बाकी इसकी शूटिंग, ड्राइविंग, ओपन वर्ल्ड मेरे को सब बहुत ज्यादा पसंद आया। माफिया 3 इतना खास नहीं था, जो सीरीज इटालियन मॉब्स पे थी उसे उन्होंने अफ्रीकन अमेरिकन पे बना दिया, बट I hope यार माफिया 4 में वो फिर से इटालियन मॉब्स को ही वापस लाए। आपको मैं जरूर रिकमेंड करूंगा कि ये गेम खेलो अगर ओपन वर्ल्ड गेम्स पसंद है तो। 2010 का गेम है, लो एंड पीसी में भी चल जाएगा। बात करते हैं फाइव वन न्यूज की, तो होराइजन फॉरबिडन वेस्ट का पीसी एडिशन 21 मार्च को रिलीज होने जा रहा है। इसमें ultra wide monitors, DLSS 3, Intel's XeSS और AMD's Fidelity FX super resolution का सपोर्ट होगा। हॉगवर्ट्स लेगेसी का वन ईयर एनिवर्सरी आने वाला है और इस मौके पर सोनी एक्सक्लूसिव कंटेंट को दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे भी लॉन्च किया जाएगा। नए फीचर्स और अपडेट्स के अलावा भी हॉगवर्ट्स लेगेसी में और भी मैजिक आने वाला है। यूबीसॉफ्ट ने अनाउंस किया है कि स्कल एंड बोन्स का ओपन बीटा लॉन्च फरवरी 8 से फरवरी 11 तक होगा और ये PS5, Xbox Series XS और पीसी के लिए अवेलेबल होगा। बाकी ये फरवरी 16 को रिलीज होगा और इसमें आपकी प्रोग्रेशन कंटिन्यू रहेगी। Until डॉन जो एक popular PS4 horror game है, अब पीसी और PS5 पर भी आ रहा है। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अनाउंसमेंट अगले महीने होने वाली है और गेम को कम से कम एक साल से डेवलप किया जा रहा है। Then बात करते हैं फाइव नाइट्स एट फ्रेडीज की, तो उसका गेम ट्रेलर लीक हो गया है जो कि 16 बिट स्टाइल में है और जेफ्स पिज्जा में साइड स्क्रोलिंग गेम प्ले पर बेस्ड है। ये गेम उनके टेंथ एनिवर्सरी के मौके पर रिलीज हो सकता है। सो बस यार यही था आज के gaming news के एपिसोड में। मैंने रिसेंटली इंडियन गेमिंग कम्युनिटी के बारे में वीडियो बनाई थी कि वो ऐसी क्यों है, तो उसके बारे में जानने के लिए आप स्क्रीन पर दिख रही वीडियो पर क्लिक करो। बाकी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।